आज की इस वीडियो में आपको टाटा स्टील की तरफ से एक ऑफिशियल अपडेट आई है जिसके बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। आप लोग पता होगा टाटा स्टील की तरफ से जो फॉर्म आई थी उसकी लास्ट डेट ऑलरेडी ओवर हो चुकी है। जो भी कैंडिडेट उसमें अप्लाई किए होंगे वो लोग का सक्सेसफुली अप्लाई हो गया। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट जिनका पेमेंट अनसक्सेसफुल हो गया था या फेल्ड हो गया था, वो लोग कमेंट करके बताइएगा कि क्या आपका जो एप्लीकेशन स्टेटस है अभी भी फेल्ड है या सक्सेस हुआ है। आप लोग अपना लॉगिन करके चेक कर सकते हो। और आज के जो वीडियो में कुछ अपडेट आई है जो कि मैं आपको आगे बताने वाला हूँ क्या अपडेट है। और बहुत सारे जो टाटा स्टील के एप्लीकेंट्स हैं उन लोगों का ये क्वेश्चन था, क्वेरी था कि उन लोगों को प्रीवियस ईयर का जो ईयर का जो क्वेश्चन पेपर है या सैम्पल पेपर है कहाँ से डाउनलोड करें, कैसे डाउनलोड करें। मैं इस पर वीडियो बनाया था, उसमें बहुत सारे कमेंट कैंडिडेट कमेंट किए थे, तो मैं ऑलरेडी टेलीग्राम पर डाल दिया हूँ। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट जो अभी तक डाउनलोड नहीं किया उनको नहीं मिल रहा है। कैसे आपको डाउनलोड करना है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा वीडियो के एंड में, तो आप लोग जरूर से एंड तक जरूर देखते रहिएगा। इस चैनल के माध्यम से आपको डिप्लोमा, बी बी टेक और I T I only technical field की जॉब्स वैकेंसी की अपडेट मिलती रहती है, तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल सिलेक्ट जरूर से करके रखिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिलेगी। और बहुत सारे ऐसे जॉब्स वैकेंसी आते हैं जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता, वो मैं अपने टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर, व्हाट्सअप ग्रुप्स में डाल देता हूँ, तो आप लोग जरूर से ज्वाइन होकर करिएगा। सभी का जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। और आप कमेंट सेक्शन में अपना जो भी ब्रांच है, कौन ब्रांच से आप बी बी टेक कर रखे हैं, कौन ब्रांच से आप डिप्लोमा कर रखे हैं या अकाउंट से ट्रेड से I T I कर रखे हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिले। आज की इस वीडियो में जो ऑफिशियल अपडेट है ये आ रही है जे ई टी 2023 की जो आप लोग अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए होंगे अभी उसका एडिट विंडो दिया है, आप लोग उसको अभी चेंज कर सकते हैं, कुछ इसमें करेक्शन कर सकते हैं, जिसमें कि ज़्यादा कुछ तो करेक्शन नहीं कर सकते हैं, लेकिन क्या करेक्शन कर सकते हैं वो इसमें दिया गया, जिसमें लिखा है dear candidate you have successfully submitted your application form for J E T 2023। जो भी कैंडिडेट सक्सेसफुली सबमिट अगर कर दिए होंगे, पेमेंट सक्सेस हो गया होगा आपका, तो आपको भी ये मेल आया होगा। आप अपना मेल एड्रेस मेल ओपन करके चेक कर सकते हैं जीमेल, उसमें ये आपको दिया गया होगा। इसमें लिखा गया है कि we will be providing the edit window on thirty first of January 2023 और ये ओनली एक दिन के लिए वैलिड है। तो अगर आप लोग 31 जनवरी 2023 के डेट में रात के 12 बजे से पहले अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप लोग अभी करेक्शन कर सकते हो। लेकिन अगर आप लोग 31 जनवरी 2023 के 12 बजे रात के बाद अगर आप लोग 1 फरवरी को ये वीडियो देख रहे होंगे तो आप लोग इसको एडिट अभी नहीं कर पाएंगे। क्या एडिट कर सकते हैं, तो इसमें अभी आप लोग जो भी टेस्ट सिटी का जो प्रेफरेंस डाले थे एक नंबर में और दो नंबर में, जहाँ पर अपना नियरेस्ट लोकेशन चूज़ किए थे एग्जाम्स देने के लिए, उसमें अभी आप उसको चेंज कर सकते हैं। जहां पर आप अगर उसको दूसरा कोई सिटीज़ देना चाहते हैं तो अभी उसको चेंज कर सकते हैं। अब कैसे चेंज करना है वो भी मैं आपको आगे बता दूंगा। ये जो एडिट विंडो है ओनली वन दिन के लिए वैलिड है, तो ये बस आज 31 तारीख के डेट में ही ये काम करेगा, वर्क करेगा। कल से यानी कि 1 फरवरी से ये जो लिंक है वो एक्टिवेट नहीं रहेगा, उसके बाद आप कोई भी चेंज नहीं कर सकते हैं। और अभी भी बस आप टेस्ट सिटी का जो प्रेफरेंस डालें उसी को चेंज कर सकते हैं, उसके अलावा और किसी चीज़ को आप चेंज नहीं कर सकते हैं। कैसे चेंज करना है वो भी मैं आपको आगे बता रहा हूँ। ये जो अभी लॉगिन करने का जो लिंक है ये वेबसाइट से हटा लिया गया है, तो अभी आप लोग वेबसाइट के थ्रू इसको आप लॉगिन नहीं कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या टेलीग्राम पर, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप लोग यहाँ पर आ सकते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं login to update test city preference. तो इसमें आपको अपना यूजर आईडी और पासवर्ड डाल के और कैप्चा फिल करके लॉगिन पर क्लिक कीजिएगा तो ये आपका जो फॉर्म है वो सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएगा। और लॉगिन करने के बाद अगर आपका जो फॉर्म है सक्सेसफुली सबमिट अगर हो गया होगा तो आपके पास इस तरह का विंडो ओपन होकर के आएगा, जिसमें ये लिखा रहेगा your application form has been submitted successfully, payment is successful. In case अगर आपका पेमेंट सक्सेसफुल नहीं होगा या फेल्ड हो गया होगा तो आप लोग मेल कीजिएगा। किस ईमेल एड्रेस पर आपको मेल करना है वो भी मैं आपको आगे बता दूंगा। आप अपना रिफंड के लिए आप मेल कर सकते हैं, अगर हो सकता है तो उनके तरफ से आपको रिफंड मिल जाए या तो आपका पेमेंट अपडेट कर दे, लेकिन चांस कम ही है। आप लोग अगर फिर भी अपने तरफ से कोशिश कर सकते हैं। उसके बाद अगर अभी आप अपना प्रिंट आउट लेना चाहते हैं तो यहाँ से ले सकते हैं। अगर आप लोग टेस्ट जो सिटीज़ है उसको प्रेफरेंस चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको गो टू एप्लीकेशन फॉर्म पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो उसके बाद इस तरह का इंटरफेस ओपन होकर के आएगा, जिसमें कि अभी आप अपना जो टेस्ट प्रेफरेंस है उसको अभी चेंज कर सकते हैं। इसको यहाँ चेंज करने के लिए आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आपको फिर से यहाँ पर नेक्स्ट करना है। यहाँ पर आपको दूसरे बार में ही आपको दिख जाएगा। यहाँ पर आपको टेस्ट प्रेफरेंस 1 और 2 में आप लोग जो भी दिए हैं उसको भी चेंज करके आप अपने अनुसार से इसको भी जो देना चाहते हैं, जो आपका नियरेस्ट लोकेशन हो, अगर आपको मिस हो गया होगा देने में तो अभी भी आप इसको सुधार कर सकते हैं। और इसके अलावा कुछ भी आप चेंज नहीं कर सकते हैं, तो इसको यहाँ से अभी चेंज करके नेक्स्ट पर क्लिक करिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, बस यहाँ पर डिक्लेरेशन पर चेक कर देना है और यहाँ पर आपको कैप्चा डालना है और कैप्चा डाल करके सबमिट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो ये आपका सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करने होंगे। तो अगर कोई ऐसे कैंडिडेट हैं जो अपना टेस्ट सेंटर चेंज करना चाहते हैं तो अभी इसको कर सकते हैं। 12 बजे रात के बाद कल इसको नहीं कर पाएंगे। अब अगर आप लोग टाटा स्टील का सैंपल पेपर या प्रीवियस ईयर डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं टेलीग्राम में बहुत सारे यहाँ पर डाल दिया हूँ और भी जो बचे होंगे मैं डाल दूंगा। आपको कौन से ब्रांच के पेपर चाहिए, सैंपल पेपर या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिएगा अपना ब्रांच, तो आप लोग को मैं जो भी सारे पेपर होंगे मेरे पास मैं सभी टेलीग्राम में डाल दूंगा। तो आप लोग जिनका ज़्यादा कमेंट आएगा उनका पेपर मैं डालूंगा। वीडियो को जरूर से ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, जितने ज़्यादा लाइक्स होंगे मैं जल्द से जल्द कोशिश करूँगा टेलीग्राम में उपलब्ध कराने की। यहाँ पर उसको चेक करने के लिए या सर्च करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर जो KKSINDIAN का लोगो है इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, फाइल्स का सेक्शन दिखेगा, आपको ये फाइल्स वाले सेक्शन में आना है और यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है। अगर आप इसमें देख सकते हो तो यहाँ पर भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा टाटा स्टील जेईटी 2023 सिविल सैंपल पेपर। उसके बाद और स्क्रॉल करेगा तो यहाँ पर आप लोग देखने के लिए मिलेगा टाटा स्टील जेईटी 2022 मेटलर्जी सैंपल पेपर। अगर आपको इनकेस यहाँ पर भी नहीं मिलता है तो ये सब ऐसे ही दिख रहा है, आपको मिल जाएंगे, लेकिन फिर भी आप यहाँ पर सर्च का ऑप्शन दिख रहा है, सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे ही लिखोगे टाटा स्टील तो आपको जो भी सारे टाटा स्टील से रिलेटेड यहाँ पर डॉक्यूमेंट होंगे यहाँ पर आ जाएंगे। तो यहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, इसको डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेव भी कर सकते हैं और जो भी बचे हैं यहाँ पर मैं इसको डाल दूंगा। उसके बाद रही बात कि कोई बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका जो पेमेंट फेल्ड हो गया है, वो लोग को क्या करना है, तो वो लोग यहाँ पर आप लोग को आइएगा होम पेज पे, यहाँ पर भी सर्च का ऑप्शन रहता है, तो यहाँ पर आपको सर्च वाले ऑप्शन में यहाँ पर भी लिख करके सर्च करना है टाटा स्टील, और लिख करके जैसे सर्च करोगे उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे में यहाँ पर ऑप्शन दिखेगा ऊपर जाने का और नीचे आने का। तो यहाँ पर आपको बारी बारी से क्लिक करके ऊपर आते रहना है। यहाँ पर भी आप बहुत सारे आपको सभी टाटा स्टील से रिलेटेड यहाँ पर आपको पीडीएफ जो भी सारे यहाँ पर पोस्ट हैं सभी यहाँ पर नज़र आएंगे। तो इनमें से देख लेना है जो भी आपके काम की होंगी, आप यहाँ से भी उस पर डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। अगर टाटा स्टील में अगर आपका पेमेंट प्रॉब्लम है, फंस चुका है, तो आपको क्या करना है, ये ईमेल एड्रेस पर आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, इस ईमेल एड्रेस पर आपको यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेकर के रख लीजिए, इसको नोट करके रख लीजिए। इस ईमेल एड्रेस पर आपको एक मेल करना होगा। मेल क्या करना होगा, तो आपका जो भी ट्रांजैक्शन डिटेल्स, डिटेल्स है, जहाँ पर आप कहीं, कहीं से भी पैसे कटाए होंगे तो वहाँ पर कुछ आपको मिला होगा रिसिप्ट, उसको आपको स्क्रीनशॉट लेकर के भेज देना है। और पेमेंट फेलियर का जो आप लॉगिन करके चेक कर लीजिए, अगर पेमेंट फेलियर होगा तो उसको भी स्क्रीनशॉट लेकर के अटैच करके सभी डिटेल्स के साथ अपना रजिस्ट्रेशन आईडी जो होगा आपके ईमेल पर आया होगा, सभी डिटेल्स के साथ अपना नाम जो भी सारा है आपको इस ईमेल एड्रेस पर रिफंड के लिए मेल कर देना है, या तो पेमेंट सक्सेस के लिए सबमिट होने करने के लिए फॉर्म को आपको रिक्वेस्ट करना है, अगर नहीं हो पाएगा तो रिफंड करने के लिए मेल करना है। तो हो सकता है आपका जो पैसे है वो रिफंड कर दे या नहीं भी कर सकता है, बस आपको अपने तरफ से एक छोटा सा प्रयास करना है। तो I hope आप इसको समझे होंगे। मैं जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था आपको बता दिया, फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डॉट क्वेरी रह गया होगा तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, अच्छा लगा हो तो जरूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू। चैनल के माध्यम से आपको डिप्लोमा, बी, बी टेक और I T I only technical field की जॉब्स वैकेंसी की अपडेट मिलती रहती है, तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर से करके रखिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिलेगी। और बहुत सारे ऐसे जॉब्स वैकेंसी आते हैं जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता, वो मैं अपने टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर, व्हाट्सअप ग्रुप्स में डाल देता हूँ, तो आप लोग जरूर से ज्वाइन होकर करिएगा। सभी का जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। और आप कमेंट सेक्शन में अपना जो भी ब्रांच है, कौन ब्रांच से आप बी बी टेक कर रखे हैं, कौन ब्रांच से आप डिप्लोमा कर रखे हैं या अकाउंट से ट्रेड से I T I कर रखे हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा, ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिले।